हलो फ्रेंड्स नमस्कार स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर एक अनधर वीडियो और फ्रेंड्स आज जो ट्रेड हुआ था उसकी बात करने कोसिस करेंगे और आटो सेक्टर में आज तेजी देखी गई है टाटा मुटर का फी लगवग 8% तेजी रही है 118 में बंद दोनों में जो कमजोरी आए थी आज आज कुछ उपर की तरफ गए ऑटो सेक्टर क्या रिजन रहा कारान थे यह उपर की तरफ गए और दिगर स्टॉक एपसी हाउसिंग डेवलोपमेंट फैनेंस कोपरेशन लिमिटेट मैं आज गिरावट रही और यह गिरावट का फाइ रहेगा और फ्रेंट्स न्यूस रहे अब रूकरेज हाउस जिए कि अब पॉजिटिव हो गया है तो वह बतानी कोसिस करेंगे सबसे पहले देखें निफ्टी की बात करनी कोसिस करेंगे इसमें लगबक 10,847 मैं बंद हुआ है बंद हुआ है निफ्टी और संसक 3644 में बंद हुआ है अब आने वाले दिनों में जिस तरह से देखें हो सकता है तो इसी तरह से ट्रेट होना चाहिए क्योंकि नीची की तरफ जिस तरह से आगस्त में आपने देखा कि 10,650 तक आया था उसके बात 11,000 के उपर कारवार गया और सितंबर में यहीं उमीद है कि निफ्टी में ट्रेड हो और काफी वोलटाइल रहने की उमीद रहती है सितंबर में आज मूब रहा तो आटो सेक्टर की बात करने कोसिस करेंगे टाटा मोटर और मारूती दोनों उपर की तरफ गए इसमें देखें जो गड़करी जी हैं उन्होंने कहा कि रेट कट के ल सब्सक्राइब देखिए 120 और 120 को क्रॉस करता है तब आपको यह जो इससे पहले भी जो 125-124 के आसपास तक गया था वहां तक जाने कोसिस करें और 146-127 के उपर अगर यह क्लोज होता है टाटा मोटर काफी उपर की तरफ जा सकता है और इसमें देखेंगे बाहर जो इंट कि इसमें जो अब अगर आप स्टॉप लॉस एकदम से नजिक कर रखना चाहते 115-116 रखिए लेकिन टाटा मोटर में स्टॉप लॉस भी बहुत तेजी से कटता है क्योंकि बहुत तेजी से नीचे की तरफ आता है और फिर गेन भी होता है बट काफी इसने नुक्सान दिया उनका कहना था कि Aucer के लिए कोई जरोडीन है कि मन्दी ऑट ऑटो सेक्टर से ही पूरी हो अने वाले दिनों अगर जियेश्टी में कटोंटी होती है तो और सेक्टर के शियर्स उपर के तरफ जाने कोशिस करने चाहिए और अगर आप यहां पे के लिए वे हैं तो उसको उसी तरह से stop loss उपर की तरफ लगाते जाए क्योंकि मार्केट में कोई भी बैड नहीं हो जाती है तो करेक्शन भी बहुत तेजी से स्टॉक करते हैं और उसी तरह से मारुति का भी है अब सब्सक्राइब करने कोशिस करें हाउसिंग डवल्मेंट फाइनन्स कोपरेशन लिमिटेट यह लोन की कंपनी है और इसमें दीपक पारिक जी का स्टेट्मेंट भी था कि कॉमर्शल में अच्छा ग्रोथ होनी की उमीद है तो अब यह इसमें करेक्शन है दो हजार 24 के आसपास और इसमें जो ऊपन हुआ था लगवागाई 200 के आसपास ओपन हुआ है तो यही हडल रहेगा आने वाले दिनों में 200 का अगर 200 को तोड़के उपर की तरह बंद होता है तो आपको इसमें तेजी देख सकती है तो 1244 का इसका फिप्टी ट्रीविक लो है और हाई है 257 तो अगर आपको यह इस गिरावट में देखिए एक साथ लेने कोशिच नहीं करनी चाहिए बट यह बड़ा स्टॉक है हो सकता है कि रिटेलर इसमें पार्टिस्पेट ना करें और नीचे की तरह आता है अलग वाग तूर तक आने कोशिस करेगा HDFC Housing Development Finance Corruption Limited काफी अच्छा शियार रहा है बाकि यह जो लोन वाले कंपनियां काफी डाउन रही है जो लोन देते हैं उसमें काफी गिरावट रही है तो अब HDFC में थोड़ा सा कमजोरी दिखी है आने वाले दिनों में हो सकता है कि थोड़ा सा और कमज लोन रेटिंग एजनसी है मूडी देखें चेंज हो जाते हैं अभी यह जो मर्जर हो रहा है तो इन्होंने इसको स्टेवल से पॉजिटिव कर दिया है अब प्यन्वी देखिए लगवाएक सेट रुपे में बंद हो है दो परसंट उपर की तरफ गया है तो अगर देखें पिछले वीडियो में बताने ही कोसिस की कि थे प्यन्वी केंडरा बैंक और यूबी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया इन बैंकों काफी गिराओट देखी गई थी अगर आप खरीरना चाहते हैं तो 20-30% अपना इंवेस्मेंट करना चाहिए और उसके बाद देखें यह इनको सेवन को ब्रेक करेंगा तो तभी नीचे की तरफ आ सकता है वाट जब मार्केट में गिराओट रहती है तो सारे स्टॉक नीचे की तरफ आते हैं उसमें से देखिए अगर बैंक स्टॉक मां अगर आप देखना चाहते तो प्यन्वी को बाई करनी कोसिस करनी चाहिए क्यों इसी और युनाटेट बैंक आफ इंडिया का मर्जर होगा आने वाले दिनों में और इसको वक्त लग सकता है लगवाग पांस इच्छे मैंने पिछले वीडियो में बतानी कोसिस की गई थी अगर आप ट्रेड करते हैं प्यन्वी को तो कोसिस करने चाहिए इसको बाई करने सितंबर अगर आप प्यन्वी में काम करते हैं तो यह अपडेट है इसको स्टेबल से पॉजिटिव क्या गया है एक प्यन्वी के लिए एक तरह से खुसकबरी रह सकती है रेडिंग रेटिंग एजन्सिया जब इनको माइनस करते हैं तो काफी तेजी से इनमें गिरावट आती है बट आप देखते हैं कि इनको अगर पॉजिटिव दिया है तो किस तरह से तेजी रह सकती है दो परसेंट उपर की तरफ ता तो यह पेंबी की न्यूस थी और टाटा मोटर का जो बताने की कोशिश थी कि किस तले उसमें तेजी रह सकते तेजी आई नितिन गर्करी जो जिन्हों ने कहा है कि फाइनश मिनिस्टर से जैस्टी में रेट कट करने के लिए कहेंगे तो उसके वज़े से यह आटो सेक्टर में तेजी रही और हर गिरावट में इनको कोसिश करनी चाहिए करीदने के लिए और पिछले वीडियो में बतानी कोशिश थी कि अगर को गिरावड में स्टॉक मिलते हैं लगवग अपना अमांड से 25 से 30 परसेंट ही लगाना चाहिए देखिए अभी तोड़ा सा जियो पॉलिटिकल्स और जिस तरह से ट्रेड वार और यह सारी चीजें चल रही है तो पूरा अमांड चौकने की जरुत नहीं है अगर यह इन अगर लगना चाहते हैं लगवग 25 से 30 परसेंट या लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा समय देना पड़ेगा स्टॉक को बट यह है कि अगर आप उपर के लेबल में फसेव हैं तो दीरे दीरे इन स्टॉकों को बाई करने भी कोसिस करनी चाहिए यह एक व्यूव हो सकता है अ फिर कोई नए वीडियो लेके आएंगे आज के लिए इतना ही धन्यवाद